Anganwadi में धूम।
नमस्ते। हम सप्ताह के तीन दिन आँगनवाड़ी में छोटे समूह में बच्चों के साथ गतिविधियाँ करेंगे। सोमवार, बुधवार और शुक्रवार प्रतिदिन 45 मिनट की गतिविधियाँ होंगी, जिसमें हाजिरी, पुनरावृत्ति, बाल गीत एवं कहानी, अंक एवं अक्षर वाचन और गृह कार्य होगा। अब हम बच्चों के साथ सप्ताह में तीन दिन कौन-कौन सी गतिविधियाँ करने वाले हैं उसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं सोमवार को की जाने वाली गतिविधियों के बारे में। हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारा जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर यस टीचर बोलने के लिए सूचना दें। अब बच्चों को चिड़िया उड़ गतिविधि करवाएं, जैसे टीचर पक्षियों का नाम बोलेगी, तोता, बच्चे बोलेंगे उड़, मोर उड़, कबूतर उड़, हाथी, तब बच्चे जोर से बोलेंगे नहीं। अब शुक्रवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों को पूछें और चर्चा करें। इसके बाद बच्चों को ध्वनि खेल करवाएं, जैसे बच्चों को कुछ समय के लिए आंखें बंद करने के लिए कहें। फिर टीचर चुटकी, चूड़ी, पायल आदि की आवाज़ें सुनाए। अब बच्चों को आंखें खोलने के लिए कहें और कौन-कौन सी आवाज़ें सुनी वह पूछें। ऐसे ही आसपास की आवाज़ें भी सुनने के लिए कहें। इसके बाद बच्चों को चूहे की टोपी कहानी सुनाएं। अब चित्र वाचन करवाएं। बच्चों को पूछें कि इस चित्र में क्या है, कौन क्या कर रहा है, वह ऐसा क्यों कर रहे होंगे आदि। इसके बाद अक्षर चार्ट का प्रयोग करके अक्षर वाचन की गतिविधि करें। अंत में बच्चों को बिंदु जोड़कर चित्र बनाने का गृह कार्य दें। बुधवार को की जाने वाली गतिविधियाँ। हाजिरी। बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर यस मैम बोलने के लिए सूचना दें। इसके बाद हाथ धोने की क्रिया का अभिनय करवाएं। अब सोमवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों से पूछें और चर्चा करें। इसके बाद हमारे आसपास उपलब्ध सामग्री का उपयोग करके क्रम लगाना सिखाएं। अब आहा टमाटर बड़ा मजेदार बाल गीत बच्चों को करवाएं। उसके बाद याद करके बताओ रुमाल के नीचे कौन सी वस्तु रखी है गतिविधि बच्चों को करवाएं। इसके बाद अंक वाचन करवाएं। अंत में बच्चों का गृह कार्य चेक करें। शुक्रवार को की जाने वाली गतिविधियां।
हाजिरी, बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर हेलो मैम बोलने के लिए सूचना दें। इसके बाद आगे चलो पीछे चलो गतिविधि बच्चों को करवाएं। जैसे बच्चों को घेरे में चलने के लिए कहें, जैसे टीचर बोलेगी आगे आगे, पीछे पीछे, आगे, पीछे पीछे। अब बुधवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों से पूछें और चर्चा करें। इसके बाद हमारे आसपास उपलब्ध सामग्री का उपयोग करके कुछ सामग्री टेबल के ऊपर, कुछ टेबल के नीचे और आसपास रखें। अब कौन सी वस्तु कहाँ रखी है बच्चों को पूरे वाक्य में बताने के लिए कहें, जैसे चाबी टेबल के ऊपर रखी है। अब दो बिल्लियां और बंदर कहानी बच्चों को सुनाएं। उसके बाद उपलब्ध चूड़ियों का प्रयोग करके रंगों का वर्गीकरण करना सिखाएं। उसके बाद अक्षर वाचन करवाएं। अंत में बच्चों की कॉपी पर गुब्बारा बनाकर दें और उसमें मनपसंद रंग भरकर लाने का गृह कार्य दें। बच्चों के साथ गतिविधि के अनुभव हमारे साथ अवश्य साझा करें। धन्यवाद।